हेलो गाइस, आपका स्वागत है हमारे चैनल एक्सप्लेन करेंगे AVENGERS ENDGAME को एवेंजर इन्फिनिटी 2018 की विनाशकारी घटनाओं के बाद मैड टाइटन थानोस के प्रयासों के कारण ब्रह्मांड खंडहर हो गया है। एफर्ट्स टास्क करने और ब्रह्मांड में अराजकता को कम करने के लिए एवेंजर्स को एक बार फिर इकट्ठा होना होगा। परिणाम कुछ भी हो और चाहे उन्हें किसी का भी सामना करना पड़े। शुरू की गई घटनाओं का भयानक, जिसने आधे ब्रह्मांड को मिटा दिया और एवेंजर्स रैंक को कर दिया, शेष एवेंजर्स को मार्वल स्टूडियो की 22 फ़िल्मों AVENGERS ENDGAME में अंतिम स्टैंड बनाने के लिए मजबूर करता है। ज़िंदगी छीन लेने के बाद एवेंजर्स बिखरे हुए और विभाजित हो गए हैं। के तरीके के साथ एवेंजर्स और उनके सहयोगियों को एक बार फिर इकट्ठा होना होगा और एक साथ काम करने और चीज़ों को सही करने के लिए डिफरेंसेस को दूर करना सीखना होगा। तो एहसास हुआ कि बलिदान देना होगा क्योंकि वे थानोस के साथ अंतिम मुकाबले की तैयारी कर रहे हैं, जिसके परिणामस्वरूप लीडर्स को अब तक की सबसे बड़ी लड़ाई लड़नी होगी। ब्लेजर प्रलय सान टाइटन थारी तबाही ने एवेंजर्स के अवशेषों को झकझोर कर रख दिया है। कुछ समय के लिए हो गई लग जब तक कि क्षति को उलटने का अवसर न मिल जाए। अब टीम को एक होगा और ब्रह्मांड को रीस्टार्ट करने और जो उन्होंने खो दिया है, उन्हें वापस लाने के लिए जो कुछ भी करना होगा वह करना होगा। एवेंजर्स अपने पॉइंट्स ऑफ़ द का उपयोग स्टोन्स के स्थानों को आउट करने के लिए अपने टाइम हीस्ट की योजना बनाते हैं। स्पेस, माइंड और टाइम स्टोन्स 2012 न्यूयॉर्क में पाए जाते हैं, रियलिटी स्टोन 2013 असगार्ड में और पावर एंड सोल स्टोन्स पर पाए जाते हैं। 2014 में रिस्पेक्ट जित हो गए और अपने मिशन शुरू करने के लिए समय में पीछे की यात्रा की, यह ध्यान में रखते हुए कि उनके पास केवल लिमिटेड क्वांटिटी में पिम कण है, क्योंकि हाक पिम भी स्नैप में नष्ट हो गया था। प्रलय, भ्रम, नुकसान। पागल टाइटन थानोस द्वारा की गई भारी तबाही ने एवेंजर्स के अवशेषों को झकझोर कर रख दिया है। कुछ समय के लिए सारी आशा खत्म हो गई लगती है, जब तक कि क्षति को उलटने का अवसर न मिल जाए। टीम को एक बार फिर इकट्ठा होना होगा और ब्रह्मांड को रीस्टार्ट करने और जो उन्होंने खो दिया है, उन्हें वापस लाने के लिए जो कुछ भी करना होगा वह करना होगा। अपने पॉइंट्स ऑफ़ द का उपयोग करके इन्फिनिटी स्टोन्स के स्थानों को आउट करने के लिए अपने टाइम हीस्ट की योजना बनाते हैं। स्पाइंड और टाइम स्टोन्स 2012 न्यूयॉर्क में पाए जाते हैं, रियलिटी स्टोन 2013 असगार्ड में और पावर एंड सोल स्टोन्स पर पाए जाते हैं। रिस्पेक्टिवली वे तीन टीमों में विभाजित हो गए और अपने मिशन शुरू करने के लिए समय में पीछे की यात्रा की, यह ध्यान में रखते हुए कि उनके पास केवल लिमिटेड क्वांटिटी में पिम कण है, क्योंकि हाक पिम भी स्नैप में नष्ट हो गया था। पुनः प्राप्त करने के लिए पास्ट नेबुला भेजता है। उसका भविष्य स्वयं गमोरा को बताता है कि भविष्य में उनका रिश्ता दोस्ती और उससे भी अधिक का हो गया है।
गमोरा के नेबुला में शामिल होने का फैसला किया। इस बीच, बैनर बाढ़ वाले क्षेत्र में मलबे के नीचे फंस गए हैं, जिससे लैंग को आकर उन्हें बचाने के लिए मजबूर होना पड़ा। उतरता है, जो आउटराइडर्स से संक्रमित है। उनसे बचने के बाद करण को पास नेबुला के पास भेज देता है, जिसका सामना गमोरा और नेबुला से होता है। एक बार जब वह अपनी बहन को धमकी देती है तो वह अपने अतीत के आत्म को मार देती है। स्टार्क, रोजर्स और सामना करते हैं, जो स्टोन्स का उपयोग करके पूरे ब्रह्मांड का पुनर्निर्माण करने का इरादा रखता है, एक ऐसा ब्रह्मांड जहाँ नए जीवित प्राणी अतीत के ज्ञान के बिना शांति से रहेंगे। आगामी लड़ाई में स्टार्क और थोर के प्रबल बाद रोजर्स ने समय विस्थापित टाइटन के खिलाफ माजोनिर का इस्तेमाल किया। हालाँकि, थानोस अंततः रोजर्स को उसे गंभीर रूप से घायल कर देता है और अपनी तलवार से उसकी ढाल को लगभग नष्ट कर देता है। थानोस ने पृथ्वी पर घेराबंदी करने के लिए अपनी आया, जिसमें चितौरी और ब्लैक ऑर्डर शामिल थे। जैसे ही रोजर्स अकेले उनका सामना करने की तैयारी, वह अपने ईयरपीस के माध्यम से सैम विल्सन को उससे कांटेक्ट करते हुए सुनता है। उसके पीछे स्लिंग रिंग पोर्टल्स की एक चेन दिखाई देती है। मिस्टिक आर्ट्स के मास्टर्स कमरताज, वकंडा गार्ड के सुदृढ़ीकरण के साथ साथ वकंडा, टाइटन और सैन फ्रांसिस्को से एवेंजर्स के जैसे ही थानोस स्टोन्स को पुनः प्राप्त करने के लिए पास्ट नेबुला भेजता है। उसका भविष्य स्वयं गमोरा को बताता है कि भविष्य में उनका रिश्ता दोस्ती और उससे भी अधिक का हो गया है। गमोरा ने अपने पिता को रोक इस बीच रोड्स, रॉकेट और बैनर बाढ़ वाले क्षेत्र में गए हैं, जिससे लैंग को आकर उन्हें बचाने के लिए मजबूर होना पड़ा। बार्टन सीवर में गॉन्टलेट के बगल में उतरता है, जो आउटराइडर्स उनसे बचने के बाद वह अनजाने में गैजेट्स को पास नेबुला के पास भेज सामना गमोरा और नेबुला से होता है। एक बार जब वह अपनी बहन को धमकी देती है तो वह अपने अतीत के आत्म को मार देती है। स्टार्क, रोजर्स और थोर ज़मीन पर थानोस का सामना करते हैं, जो ब्रह्मांड का पुनर्निर्माण करने का इरादा रखता है, एक जहाँ नए लिविंग बीइंग्स के ज्ञान के बिना शांति से रहेंगे। दी अपकमिंग लड़ाई में स्टार्क और थोर के हो जाने के बाद रोजर्स ने समय विस्थापन का इस्तेमाल किया। हालाँकि, थानोस अंततः रोजर्स को हरा देता है, उसे गंभीर रूप से घायल अपनी तलवार से उसकी ढाल को लगभग नष्ट कर देता है। थानोस ने पृथ्वी पर घेराबंदी करने के लिए अपनी बाकी सेना को बुलाया, जिसमें चितौरी और ब्लैक ऑर्डर शामिल थे। ऐसे ही रोजर्स अकेले उनका सामना करने की तैयारी अपने ईयरपीस के माध्यम से सैम विल्सन को उससे कांटेक्ट करते हुए सुन छह स्लिंग रिंग पोर्टल्स की एक चेन दिखाई देती है। आर्ट्स के मास्टर्स कमरताज, वकंडा, कॉन्ट्रैक्सिया और न्यू असगार्ड के सुदृढ़ीकरण के साथ साथ वकंडा, टाइटन और सैन फ्रांसिस्को से एवेंजर्स के जैसे ही थानोस स्टोन्स को पुनः प्राप्त करने के लिए पास्ट नेबुला भेजता है। उसका भविष्य स्वयं गमोरा को बताता है कि भविष्य में उनका रिश्ता दोस्ती और उससे भी अधिक का हो गया है। को रोकने के लिए नेबुला में शामिल होने का फैसला किया।
रॉकेट और बैनर बाढ़ वाले क्षेत्र में मलबे के नीचे फंस गए हैं, जिससे लैंग को आकर उन्हें बचाने के लिए मजबूर होना पड़ा। के बगल में उतरता है, जो आउटराइडर्स से संक्रमित है। उनसे बच जाने में गैजेट्स को पास नेबुला के पास भेज देता है, जिसका सामना गमोरा और नेबुला से होता है। एक बार जब वह अपनी बहन को धमकी देती है तो वह अपने अतीत के आत्म को मार देती है। स्टार्क पर थानोस का सामना करते हैं, जो स्टोन्स का उपयोग करके पूरे ब्रह्मांड का पुनर्निर्माण करने का इरादा रखता है, एक ऐसा ब्रह्मांड जहाँ नए लिविंग बीइंग्स के ज्ञान के बिना शांति से रहेंगे। The upcoming लड़ाई में आने के बाद रोजर्स ने समय विस्थापित टाइटन के खिलाफ माजोनिर का इस्तेमाल किया। हालाँकि थानोस देता है, उसे गंभीर रूप से घायल कर देता है और अपनी तलवार से उसकी ढाल को लगभग नष्ट कर देता है। बैनर बार्टन से कहता है कि उन्हें स्टोन्स को उनके संबंधित समय में और थानोस से दूर वापस लाना होगा। प्रारंभिक हमले में उनकी मुख्य टाइम आने के बाद उनका एकमात्र अन्य विकल्प वैन ही है। एंटमैन और वास्प मृत वाहन को गर्म तार देने के लिए कूद पड़ते हैं। जैसे ही थानोस की सेना बार्टन के करीब, वह ब्लैक पैंथर को चुनौती देता है। जैसे ही थानोस टीचला पर हमला करने, वह अचानक पाता है कि उसका रास्ता प्रतिशोधी वांडा मैक्सिमॉफ ने अवरुद्ध कर दिया है, जो 2018 में विजन की हत्या का बदला लेने की कोशिश कर रहा है। जैसे ही वांडा थानोस से उलझती है, टीच लेकिन एबोनी माव में फंस जाता है। टीचला की परेशानी को देखते हुए स्पाइडर हथियार छीन लेता है। इस बीच वांडा के हमलों ने थानोस को उसकी दया कि वह आसानी से उसकी तलवार तोड़ देती है और उसे हवा में उठा लेती है, पूरे समय उसके शरीर से कवच के टुकड़े काटती रहती है। उसकी पकड़ से बचने के लिए थानोस ने सेंचुरी टू के खिलाफ से एक और मिसाइल आदेश दिया, जो दोनों पक्षों को बहुत नुकसान पहुंचाता है। मिसाइलों में से एक बाँध को नष्ट कर देती है, जिससे डॉक्टर दान को बाढ़ से बचाने की लड़ाई से बाहर होना पड़ता है। अचानक सेंचुरी टू अपनी आग को बाहरी अंतरिक्ष से आने वाला है। यह कैरल डेनवर थी, जो अकेले ही करने आती है। हथियार वापस लेते हुए वह अपनी साथी महिला लड़ाकों की मदद अब सक्रिय वैन की ओर बढ़ती है। हालाँकि थानोस वाहन और क्वांटम पोर्टल को नष्ट करने के लिए अपनी है। थानोस की पहुँच में चुनौती के साथ स्टार्क, रोजर्स, थोर और डेनवर से दूर रखने के लिए अपना आखिरी कोशिश करते हैं। हाउएवर वह अपने सभी विरोधों को एक तरफ़ धकेलने और चुनौती से लैस होने में काम स्ट्रेंज ने स्टार्क को इन्फॉर्म किया कि यही वह भविष्य है जो उनकी जीत में समाप्त हो। डिटर्मिनेशन के साथ स्टार्क आखिरी बार थानोस पर हमला करता है, लेकिन टाइटन चटकाने से वह नीचे गिर जाता है। कुछ नहीं होता, क्योंकि स्टोन्स को स्टार्क ने चुरा लिया है और अपने सूट में ट्रांसफ़र कर लिया। जिस अवशेष ने पिछले ग्यारह वर्षों से उसे परेशान किया है, अब वह उसकी दया पर निर्भर है, उंगलियाँ चटकाता है। थानोस भयभीत होकर देखता है कि उसकी अपनी सेनाएँ उसके सामने धूल में बिखर जाती हैं, लेकिन फेट होता है।
स्टोन्स के उपयोग से स्टार्क घातक रूप से घायल हो गया है और जब वह मर रहा था तो रोड्स, पार्कर गत किया। पॉट्स ने अपने पति को अश्योरेंस दिया कि वे ठीक हो जाएँगे और उसे आराम करने की अनुमति दी। आर्क रिएक्टर फिर फॉर्म से बंद हो जाता है, पॉट्स उसे एक आखिरी किस देता है। दूर से उदास देखते हैं। मैड टाइटन की अंतिम हार और गायब हुए लोगों की वाप और सैन फ्रांसिस्को सहित दुनिया भर में जश्न स्टार्क के अंतिम संस्कार में वह अपने परिवार और करीबी दोस्तों के लिए एक अंतिम होलोग्राफिक संदेश छोड़ता है। ये हार्दिक अलविदा भी शामिल है। स्टार्क का मूल आर्क रिएक्टर उनके केबिन के बाहर झील में बह रहा है, जिसमें एवेंजर्स और उनके सहयोगी उपस्थित हैं, शामिल हैं, जिनकी स्टार्क के साथ पुरानी शिकायतें थीं, जैसे कि पिम परिवार, वांडा और बकी बार्न्स। न्यू असगार्ड के बाहर, थोर ने वाल्किरी को नए शासक के रूप में नामित किया, जबकि उसने अपनी मां की सलाह का पालन करते हुए शामिल होने के लिए यह एक ओल्ड रोजर्स है, जिसने अतीत में बने रहने और पैगी कार्टर के साथ पूर्ण जीवन जीने का विकल्प चुना था। वह विल्सन को एक नई ढाल प्रदान करता है और उसे कैप्टन अमेरिका का पद सौंपता है। दे दिया। इस बार्न्स को अलविदा कहते हुए स्टोन्स और माजोलनिर को वापस करने के लिए समय में पीछे जाए। संकेत मिलने पर बैनर उसे वापस लाने में अनेबल है। बार्न्स सैम विल्सन को पास में एक बुज़ुर्ग व्यक्ति की उपस्थिति के बारे में बूढ़े कॉन्शियस। यह एक बूढ़े चाचा स्टीव रॉजर्स है, जिसने अतीत में बने रहने और पैगी कार्टर के साथ बूढ़े चाचा जीने का विकल्प चुना था। वह नई ढाल प्रदान करता है और उसे कैप्टन अमेरिका का पद सौंपता है।